Hello India, Mukta Leo good lines recipes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अभी हाल ही में मैंने काले अंगूर से और हरे अंगूर से kishmish बनाए थे, जो कि बहुत बढ़िया बने थे। बहुत आसानी से इसे मैंने बनाया था और मार्केट से भी अच्छे kishmish बनकर घर पर ही तैयार हो गए थे। और आज मैं आपको काले अंगूर और हरे अंगूर से kishmish बनाने का तरीका ही इस वीडियो में बताऊंगी। मार्केट में आपको हरे अंगूर के kishmish तो आसानी से मिल जाते हैं, लेकिन काले अंगूर से बने kishmish नहीं मिलते हैं, बहुत ही कम मिलते हैं। और काले अंगूर से बने kishmish का इस्तेमाल मिठाई में किया जाता है, केक में किया जाता है, बिस्किट में किया जाता है, पुलाव बिरयानी में किया जाता है और साथ ही इसे कौरमे में भी डाला जाता है। तो आप आसानी से घर पर ही काले अंगूर से भी kishmish बनाकर रख सकते हैं। और एक काले अंगूर से बने kishmish और हरे अंगूर से बने kishmish की रेसिपी आपको अच्छी लगे, यूजफुल लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को दबाइएगा और आता है उसके बाद ऑल का नोटिफिकेशन उसे भी ऑन कर दीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं आधे किलो हरे अंगूर और आधे किलो काले अंगूर, दोनों ही अच्छी क्वालिटी के और बड़े बड़े साइज के मैंने अंगूर लिए हैं। kishmish बना रहे हैं घर पर, चाहते हैं बड़े बड़े बने तो आप ऐसे बड़े साइज के ही अंगूर लें और पानी से इसको अच्छे से धो लीजिए 2 से 3 बार और हल्के हाथों से धोइएगा जिससे कि इसमें दरारें ना पड़े। अब इसके बाद हम अंगूरों को इसमें से अलग करेंगे। इस प्रकार से हाथ से आप अंगूर को एक एक करके अलग कर लीजिए, या फिर आप चाहें तो कैंची से इसको काट भी सकते हैं। अगर आप डंठल सहित काटना चाहते हैं तो डंठल सहित भी इसे काट सकते हैं। और अच्छे अच्छे अंगूर को ही आप अलग करिए तोड़कर, और जो खराब अंगूर है या थोड़े से गल गए हैं उनको आप अलग कर दीजिए, वरना ये बाकी अंगूरों को भी खराब कर देंगे जब हम इसे सुखाएंगे। तो मैंने अलग अलग कटोरे में दोनों को रख लिया है, काले अंगूर को अलग रख लिया है और हरे अंगूर को भी अलग रख लिया है। अब जो खराब अंगूर थे उसको मैंने अलग प्लेट में रख लिया है। अब एक बड़े बर्तन में हमें पानी में इसे उबालना है। तो पानी आपको अंगूरों से कम से कम 2 इंच ऊपर रखना है। इतना पानी लेना किसी भी बर्तन में जिसमें अंगूर अच्छे से डूब जाए। आप इसके लिए कोई बड़ा पतीला भी ले सकते हैं। मैंने इसे कढ़ाई में उबाला है। अंगूर पानी में पूरी तरीके से भीग चुके हैं और ये अभी डूबे हुए नीचे तली में बैठे हुए हैं। पानी अभी सिर्फ गर्म ही हुआ है। तब तक हम इसे, जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता तो हम इसमें बीच बीच में चम्मच से इसे चलाते रहेंगे और थोड़ा हिलाते रहेंगे। गैस की फ्लेम को हाई रखना है और 5 से 7 मिनट के अंदर में ही पानी में उबाल आने शुरू हो जाएगा। जब पानी में उबाल आना शुरू होगा तो अंगूर नीचे तली से पककर ऊपर सतह में आने लग जाएंगे। आप देख सकते हैं वीडियो में कि किस प्रकार से अंगूर नीचे से ऊपर की तरफ आने लगे हैं, ऊपर तैरने लगे हैं। जब ये ऊपर तैरने लगेंगे ना तो इसे हम चम्मच की सहायता से एक प्लेट में निकालते जाएंगे।
आपको ध्यान रखना है कि जो अंगूर ऊपर तैरने लगे हैं आपको उसी अंगूर को बाहर निकालना है। जो अंगूर अभी ऊपर सतह तक नहीं आए हैं उन्हें मत निकाल दीजिएगा, क्योंकि अभी वो पूरी तरीके से पके नहीं हैं। अगर वो पकेंगे या रेडी हो जाएंगे तो वो ऊपर आ जाएंगे। आप देख सकते हैं किस प्रकार से ये अंगूर धीरे धीरे करके ऊपर आते जा रहे हैं। और मैं इसे चम्मच से थोड़ा सा हिलाते भी जा रही हूँ ताकि नीचे के जो अंगूर है वो भी ऊपर आते जाएं पककर। अब जो अंगूर ऊपर आ चुके हैं उन्हें मैं एक प्लेट में निकाल रही हूँ। पानी से अलग करके इसको हम बाहर निकाल लेंगे। इस प्रोसेस में हमें कम से कम 5 से 7 मिनट का ही टाइम लगता है। गैस की फ्लेम हाई रखेंगे तो बहुत जल्दी हो जाता है। हमें इसे उबालना नहीं है, गलाना नहीं है, ना ही ज़्यादा पकाना है। हमें सिर्फ इस बात का ध्यान रखना है कि अंगूर नीचे सतह से तैर कर ऊपर आ जाएं। जब ऊपर आ जाएंगे इसका मतलब है कि अंगूर निकालने के लिए रेडी हैं, आप इन्हें बाहर निकाल लें। इस प्रोसेस से बनाने से kishmish है ना बहुत अच्छे बनते हैं और बहुत जल्दी बनते हैं। अंगूर से kishmish बनाने का एक दूसरा तरीका भी है जिसमें इसे स्टीम करके या भाप में पकाकर बनाया जाता है, पर मुझे ये तरीका ज़्यादा आसान लगता है, इस कारण मैंने इस तरीके से बनाया है। और आप इस तरीके से बनाओगे तो भी यकीन मानिएगा कि आपकी kishmish बिल्कुल भी फीके नहीं बनेंगे, मीठे ही बनेंगे। अंगूर मीठे होंगे तो मीठे ही बनेंगे, उनके स्वाद में कोई फर्क नहीं आता है। और मार्केट से भी अच्छा लंबे लंबे और मीठे kishmish आपके घर पर बनकर रेडी होंगे, इस बात का आप यकीन मानिए। अब सारे अंगूर को निकाल कर प्लेट में आप हवा में 5 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। 5 मिनट के बाद अंगूर सूखे हो चुके हैं थोड़े, और कुछ अंगूर ऊपर से इसमें क्रैक्स भी आ चुके हैं, ज़्यादा नहीं, एक या दो में ही क्रैक्स आए हैं। तो अब इसके बाद हमें इसे धूप में सुखाना है। तो सुखाने के लिए आप इसके लिए कोई पतला कपड़ा सूती का ले सकते हैं और किसी ऐसे चीज़ में सुखाइए जिसमें हवा आती जाती रहे, इसे हवा भी लगनी चाहिए और धूप भी इसमें लगनी चाहिए। कोई मोटा कपड़ा मत ले लीजिएगा वरना सूखेगा नहीं। और नीचे जिसमें सुखा रहे हैं वो भी थोड़ा सा झीना होना चाहिए। अंगूर को सुखाने के लिए यहाँ पर मैं इस्तेमाल कर रही हूँ बड़ी सुखाने वाले ये पर्रे। यहाँ पर छत्तीसगढ़ में ये इसे पर्रा कहा जाता है और इसमें बड़ी सुखाया जाता है और ये बांस से बनता है और ये झीना होता है और इसमें आसानी से हम इसे सुखा सकते हैं। इसके ऊपर मैं बिछाऊंगी एक सूती का कपड़ा। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई भी छलनी ले सकते हैं या जालीदार बास्केट ले सकते हैं, उसमें कपड़ा फैला दीजिए और उसके बाद अंगूर को थोड़ा ऐसे दूर दूर रख दीजिए, पास पास मत रखिएगा। अगर पास पास आ जाती हैं तो फिर से आप इसको थोड़ा दूर दूर कर दीजिएगा। और इसे आप थाली या प्लेट में बिल्कुल मत सुखाइएगा, अगर उसमें सुखाएंगे तो आपके जो अंगूर है वो खराब हो जाएंगे और kishmish अच्छे नहीं बनेंगे।
आप इसे बनाने के लिए पतला कपड़ा लीजिए और कोई भी जालीदार आप इसके बास्केट का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब उसके बाद मैं इसे धूप में रख दूंगी। अब इसे हमें तेज धूप में रखना है। अच्छी धूप हो तो हरे अंगूर से जो kishmish बनते हैं वो सबसे जल्दी बनते हैं। 1 से 1.5 दिन का समय लगता है इसे बनने में। और काले अंगूर से kishmish बनाने के लिए हमें 3 से 4 दिन का समय लग जाता है, या कभी-कभी 4 से 5 दिन भी हो सकता है। लेकिन आप इसे तेज धूप में ही रखें। तेज धूप में बहुत अच्छे से सूखता है ये। तो आप देख सकते हैं 1.5 दिन हुआ है और जो हरे अंगूर है उसके kishmish बनकर रेडी हो चुके हैं और काले अंगूर से अभी ये बने नहीं हैं, आधे ही बने हैं और आधे अभी बन रहे हैं। काले अंगूर आप देख सकते हैं सिकुड़ रहे हैं, ये बनना स्टार्ट हो चुके हैं और कुछ अंगूर है वो काले वाले वो बन चुके हैं, ये kishmish बन चुका है। लेकिन अभी फिर भी हम इसे धूप में रखेंगे ताकि 3 से 4 दिन में दोनों अंगूर अच्छे से सूख जाएं। तो लगभग 2 दिन हो चुके हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे हरे अंगूर के kishmish तो बहुत अच्छे से रेडी हो चुके हैं और काले अंगूर के भी बस थोड़े से बचे हैं, वो भी सूख रहे हैं और आधे तो बन ही चुके हैं। अब जो बन चुका है उस अंगूर को हम उठाकर एक शीशी में रख लेंगे और बाकी को फिर से सूखने के लिए यहाँ पर रख देंगे। बड़े बड़े साइज के जो kishmish बनते हैं वो बड़े अंगूर से ही बनते हैं। अगर आपको इतने बड़े बड़े साइज के ही बनाने हैं तो ध्यान रखिएगा कि आप बड़े साइज के अंगूर ही खरीदें और उसी से kishmish बनाएं, उससे अच्छे kishmish बनेंगे। और हरे अंगूर की तरह आप काले अंगूर से भी kishmish बना सकते हैं। और काले अंगूर के जो बने kishmish है वो बहुत आसानी से मार्केट में नहीं मिलते हैं, बड़े बड़े सुपर मॉल में मिलते हैं और ऐसे किराना दुकान में अगर आप खरीदने जाओगे तो आपको नहीं मिलेंगे। तो आप इसको आसानी से अभी गर्मी के धूप में बना सकते हैं, क्योंकि गर्मियों में जो अंगूर थोड़े सस्ते हो जाते हैं। और ये काले अंगूर बहुत अच्छे से बन चुके हैं। अब इन्हें भी मैं एक शीशी में भरकर रख लूँगी। 4 से 5 दिन में काले अंगूर बनकर तैयार हो चुके हैं और ये हरे अंगूर हमें 1.5 से 2 दिन लगा है पूरी तरीके से सूखने में, लेकिन इसे मैंने और सुखाया था साथ में ही ताकि दोनों अच्छे से सूख जाएं, ताकि मैं इन्हें लॉन्ग टर्म के लिए स्टोर करके रख सकूं। अब इस प्रकार के आप कांच की शीशी में रखिएगा, इसमें ख़राब नहीं होता है। तो दोनों प्रकार के अंगूर हमारे बनकर रेडी हो चुके हैं। ये kishmish बनाने का तरीका अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय।